तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपसे BTech Ceramic Engineering और BTech Chemical Engineering के बीच आपसे मैं Course Comparison आपसे मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं। और साथ में दोस्तों मैं आपसे इन कोर्सेज का आपसे मैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी आपसे मैं डिस्कस करूंगा। तो आपका स्वागत है दोस्तों मेरे इस चैनल में। और अगर आपने 12th की क्लास को पास कर लिया है और अगर आपको ये जानना है कि 12th की क्लास को पास करने के बाद आखिर कौन-कौन से कोर्सेस होते हैं, तो मैंने उन वीडियोस का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप इस वीडियो के खत्म होने के बाद उन वीडियोस को भी जरूर देखिएगा। तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो अगर आपसे मैं BTech Ceramic Engineering course के बारे में आपसे मैं डिस्कस करूं तो बीटेक का मतलब होता है बैचलर ऑफ टेक्नोलॉजी, और BTech Ceramic Engineering का जो कोर्स है वो एक अंडर ग्रेजुएट लेवल की डिग्री का कोर्स होता है। तो जय कोर्स का जो मेन मकसद है वो प्रोडक्शन ऑफ सिरामिक मटेरियल्स और प्रोडक्ट्स के ऊपर है, जो कि डिजाइनिंग और डेवलपमेंट के जरिए काफ़ी सारी वेरियस इंडस्ट्रीज में यूज किए जाते हैं। अब जैसे कि एरोस्पेस, ऑटोमोटिव, कंस्ट्रक्शन और इलेक्ट्रॉनिक्स। तो इसमें आपको ceramic processing, glass technology etcetera जो टॉपिक्स होते हैं वो आप स्टडी करते हो। तो इस कोर्स को पूरा करने के बाद आप काफ़ी सारी डिफरेंट इंडस्ट्रीज और फील्ड्स में आप काम कर सकते हो और आप सिरामिक इंजीनियर और या तो आप मटेरियल साइंटिस्ट एक्सेट्रा जो है वो आप बन सकते हो। तो अभी आपसे मैं BTech Chemical Engineering course के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं। तो BTech Chemical Engineering का जो कोर्स है वो भी एक अंडर ग्रेजुएट लेवल की डिग्री का कोर्स होता है। तो इस कोर्स के माध्यम से आप केमिकल प्रोडक्ट्स और उसके प्रोसेसेस के बारे में आप डिजाइनिंग, डेवलपमेंट और प्रोडक्शन के बारे में आप स्टडी करते हो, जो कि काफ़ी सारी इंडस्ट्रीज में यूज किए जाती हैं। अब जैसे कि फार्मास्यूटिकल और फूड प्रोसेसिंग। तो इस कोर्स के माध्यम से आप chemical processes, chemical reaction engineering etcetera जो टॉपिक्स होते हैं वो आप स्टडी करते हो। तो इस कोर्स को पूरा करने के बाद आप chemical engineer, process engineer, product development scientist etcetera की जो जॉब है उसे भी आप हासिल कर सकते हो। तो वैसे ये दोनों ही फील्ड्स काफ़ी अच्छी मानी जाती है आज के टाइम में। अगर आप सिरामिक मटेरियल्स और प्रोडक्ट्स की डिजाइनिंग और प्रोडक्शन के बारे में अगर आप स्टडी करना चाहते हो तब आपके लिए BTech Ceramic Engineering का जो कोर्स है वो आपको काफ़ी अच्छा बेनिफिट दे सकता है। अगर आप केमिकल रिएक्शंस और प्रोडक्ट्स में अगर आप जाना चाहते हो तब आपके लिए BTech Chemical Engineering का कोर्स आपको काफ़ी अच्छा बेनिफिट दे सकता है। अभी आपसे मैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि जिन्हें आप इस कोर्स में आखिर किस प्रकार से एडमिशन ले सकते हो। तो दोनों कोर्सेज का दोस्तों यही एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है कि आपको जो 12th की जो क्लास है उसे आपको पास करनी पड़ेगी। आपको 12th की जो क्लास है उसे आपको साइंस के सब्जेक्टों के साथ आपको पास करनी पड़ेगी, जिसमें आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री और जो मैथमेटिक्स का जो सब्जेक्ट है वो आपको कंपलसरी पढ़ना ही पड़ेगा।
तो तभी आप इस कोर्स के लिए एलिजिबल हो पाओगे। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैंने आपसे BTech Ceramic Engineering और BTech Chemical Engineering के बीच आपसे मैंने एक Course Comparison आपसे मैंने इस वीडियो में डिस्कस किया है। मुझे लगता है कि आपको इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी अच्छी जानकारी आपको प्राप्त हुई होगी। और अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई डाउट है तो दोस्तों आप नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो, नहीं तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और भी कई सारे कोर्सेज के बारे में वीडियोस मिल जाएंगी, आप उन्हें वहां जाकर भी देख सकते हो। तो अंत में दोस्तों, अभी आपको जय वीडियो कैसी लगी? अगर आपको जय वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।